नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है सनी जोस के द्वारा। देखो, स्टंटिंग का मतलब होता है एज के हिसाब से हाइट नहीं बढ़ पाती और वेस्टिंग का मतलब होता है हाइट के हिसाब से वेट नहीं बढ़ पाता। अभी हाल ही में क्या हुआ, nutrition से संबंधित एक रिपोर्ट पब्लिश की गई ministry of health and family welfare के द्वारा। उस रिपोर्ट का नाम था कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल nutrition सर्वे। ये रिपोर्ट देखो दो चीज़ों के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। एक तो हाल ही में ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 रिलीज हुआ था, जिसमें इंडिया की रैंकिंग थी 102, 117 कंट्रीज में से, तो इंडिया की रैंकिंग काफ़ी ख़राब थी ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। और दूसरा, इंडिया की जो पास्ट परफॉर्मेंस रही है चाइल्ड अंडर nutrition को कम करने में, वो देखो मिक्स्ड रही है। डेटा ये शो करता है 2005-6 से लेके 2015-16 के बीच बच्चों में स्टंटिंग जो है वो 10% तक डिक्लाइन हुई है और कंडीशन ऑफ बीइंग अंडरवेट जो है, मतलब वेट जो होता है नॉर्मल से कम होता है, ये कंडीशन भी 7% कम हुई है। लेकिन वेस्टिंग के मामले में हमने अच्छा काम नहीं किया है। वेस्टिंग मतलब हाइट के हिसाब से उतना वेट नहीं होता जितना होना चाहिए। रिपोर्ट के अनुसार 2005-6 से लेके 2015-16 के बीच चाइल्ड्स में वेस्टिंग का लेवल कम हुआ सिर्फ 1%। समझ गए एसेंस क्या है? एसेंस ये है 2005-6 से लेके 15-16 के बीच स्टंटिंग का लेवल कम हुआ है, कंडीशन ऑफ बीइंग अंडरवेट कम हुआ है, लेकिन वेस्टिंग कम नहीं हुई है बच्चों में। तो हमने समझा दो पॉइंट्स की वजह से हाल ही में जो ये रिपोर्ट रिलीज हुई है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिपोर्ट से देखो हमें काफ़ी सारा ऐसा डेटा मिलता है जिसकी सहायता से हम पता लगा सकते हैं कि रीजंस क्या हैं जिसकी वजह से मालन्यूट्रिशन का लेवल जो है बच्चों में कम नहीं हो रहा है। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो रीजंस जो रिपोर्ट में बताए गए हैं वो नई नए नहीं हैं। इन रीजंस पर पहले भी काफ़ी बार चर्चा हुई है और पहले की जो रिपोर्ट्स पब्लिश हुई हैं मालन्यूट्रिशन से संबंधित, उनमें भी इस प्रकार के रीजंस बताए गए हैं। हम समझ लेते हैं रीजंस को। रिपोर्ट में कहा जाता है, अगर देखो मैटरनल एजुकेशन पे फोकस किया जाता है, यानी मदर की एजुकेशन पे फोकस किया जाता है, तो बच्चों में मालन्यूट्रिशन की समस्या के जो चांसेस हैं काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ डेटा दिया हुआ है, अगर मदर ने 12 साल की स्कूलिंग कंप्लीट की है तो बच्चों में स्टंटिंग का लेवल होगा 19%, और अगर मदर इलिटरेट है तो बच्चों में मालन्यूट्रिशन का लेवल 46%।
समझ गए? मतलब अगर मैटरनल एजुकेशन हुई है, 12 साल की स्कूलिंग हुई है, तो स्टंटिंग का लेवल 46% से कम होके 19% हो जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट, अमीर और गरीब के बीच का जो गैप है ये भी देखो मालन्यूट्रिशन के लेवल को प्रभावित करता है। नॉर्मल सी बात है, अमीर घरों में या फिर वो घर जहां पर खाने की कमी नहीं है, एजुकेशन की कमी नहीं है, उन घरों में मालन्यूट्रिशन की समस्या बच्चों में कम होती है और गरीब घरों में बच्चों में मालन्यूट्रिशन की समस्या ज़्यादा होती है। लेकिन देखो गरीबी एक ऐसी चीज़ है, सरकार पिछले 70 सालों से प्रयास कर रही है गरीबी को ख़त्म करने की दिशा में, लेकिन एक रात में या फिर बिल्कुल शॉर्ट टर्म में गरीबी को ख़त्म नहीं किया जा सकता। हमें सस्टेनेबल प्रयास करने होंगे गरीबी को ख़त्म करने के लिए। आर्टिकल में देखो ये भी कहा जाता है मैटरनल एजुकेशन यानी मदर की एजुकेशन से और भी काफ़ी सारे फायदे होते हैं, जैसे हाउस होल्ड हेल्थ वेल्थ में वृद्धि होती है, मतलब अगर मदर कमाएगी तो घर की इनकम ज़्यादा होगी, वुमन की एम्पावरमेंट होती है, एजुकेशन से नॉलेज आती है और एजुकेशन से ही हेल्थ पर ध्यान देने वाला जो बिहेवियर है वो जनरेट होता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आर्टिकल में ये बोला जाता है सरकार ओपन डेफिकेशन पे ध्यान दे रही है और सरकार सेफ वाटर एंड सैनिटेशन पर भी ध्यान दे रही है। अच्छी चीज़ है, इस डायरेक्शन में सरकार को प्रयास करते रहना चाहिए, क्योंकि देखो अगर ओपन डेफिकेशन ज़्यादा होता है तो बच्चों में मालन्यूट्रिशन की समस्या ज़्यादा होती है, तो इस तरफ सरकार को ध्यान देते रहना होगा। नेक्स्ट पॉइंट आर्टिकल में ये बोला जाता है, देखो आज के समय में डाइट में स्टेपल क्रॉप्स पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। जैसे काफ़ी सारे राज्य हमारे देश में ऐसे हैं, दोपहर को चावल, शाम को चावल, रात को चावल, और काफ़ी सारे एरियाज हमारे देश में ऐसे हैं दोपहर को गेहूं की रोटी, रात को भी गेहूं की रोटी, मतलब सेम ही तरह की डाइट का बार बार सेवन किया जाता है। इससे भी nutrition की समस्या पैदा हो जाती है बच्चों में। तो डाइट जो है वो डाइवर्स होनी चाहिए। सरकार को कोशिश ये भी करनी चाहिए कि पीडीएस की सहायता से यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की सहायता से कुछ मिलेट्स खास करके गरीब परिवारों को दिए जाएं ताकि उनकी डाइट डाइवर्स हो। जिनके पास पैसे हैं वो देखो अफोर्ड कर सकते हैं, उनमें सिर्फ जागरूकता लाने की आवश्यकता है कि आपको आपकी जो डाइट है वो डाइवर्स होनी चाहिए। लेकिन गरीब लोग काफ़ी बार अफोर्ड नहीं कर सकते, तो यहाँ पे समस्या पैदा हो जाती है। तो पीडीएस की सहायता से सरकार को मिलेट्स जैसे ज्वार, बाजरा ये सब उपलब्ध करवाने चाहिए। डेटा से ये भी सामने आता है कि अगर डाइट में डाइवर्सिटी होती है तो आयरन डेफिशिएंसी की वजह से जो एनीमिया हो जाता है, इस प्रकार की चीज़ें ज़्यादा नहीं होती अगर डाइट में डाइवर्सिटी है और मिलेट्स को भी कंज्यूम किया जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, काफ़ी सारे बच्चों में देखो मोटापा देखने को मिला, ये भी एक बड़ा हेल्थ कंसर्न है और इसके पीछे भी जो रीज़न रिस्पॉन्सिबल है वो डाइट डाइवर्सिटी का ही है। देखो आज के समय में जंक फूड, फास्ट फूड, इन पर ज़्यादा फोकस किया जाता है और बहुत सारे बच्चे तो तीनों टाइम यही खाते रहते हैं, तो इसी वजह से वो मोटापे का शिकार हो जाते हैं। इसके बाद आर्टिकल में काफ़ी इंपॉर्टेंट बात बोली जाती है, ध्यान से सुनिएगा। देखो शुरुआत में हमने जो डेटा डिस्कस किया था वो 2005-6 से लेके 2015-16 के बीच का था, लेकिन 2015-16 के बाद के 22 महीने का डेटा रिलीज हुआ इस रिपोर्ट में। डेटा से ये बात सामने आई कि पिछले 10 सालों में वेस्टिंग का लेवल बच्चों में कम नहीं हुआ था, यानी हाइट के हिसाब से वेट नहीं होता, ये लेवल बच्चों में कम नहीं हुआ था, लेकिन 2015-16 के बाद 22 महीनों में वेस्टिंग का लेवल बच्चों में 4% तक कम हुआ है। यहां पर देखो 10 सालों में वेस्टिंग का लेवल कम हुआ बच्चों में सिर्फ 1.2% और 22 महीनों में वेस्टिंग का लेवल कम हुआ बच्चों में 4%, यानी स्टंटिंग से भी ज़्यादा। ये राज्य अरुणाचल प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, इन राज्यों में देखो 10 सालों में तो वेस्टिंग का लेवल बल्कि बढ़ गया था कम होने के बजाय, लेकिन अब नेक्स्ट जो 22 मंथ्स में वेस्टिंग का लेवल 4% कम हुआ है उनमें इन छह राज्यों का कंट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा रहा है। 10% से ज़्यादा वेस्टिंग का लेवल कम हुआ है इन छह राज्यों में 22 महीनों में। उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा वेस्टिंग का लेवल रिड्यूस हुआ है 14%। तो इससे शक वैसे ये भी जाहिर होता है कहीं डेटा में कोई कमी ना हो। आवश्यकता ये है, आर्टिकल में बोला जाता है कि एक थर्ड पार्टी इवैल्यूएशन भी हो जाना चाहिए कि जो डेटा इस रिपोर्ट में रिलीज किया गया है वो डेटा सही है या फिर गलत है। देखो कुछ और रीजंस हम डिस्कस कर सकते हैं अगर यूपीएससी पूछती है कि मालन्यूट्रिशन का लेवल बच्चों में कम नहीं हो रहा है इतनी सारी स्कीम्स चलाने के बावजूद। मिड डे मील स्कीम चलाई जा रही है, आईसीडीएस स्कीम है, नेशनल पोषण अभियान है, नेशनल हेल्थ मिशन है, बहुत सारी स्कीम्स हैं, फिर भी बच्चों में मालन्यूट्रिशन का लेवल क्यों नहीं कम हो रहा है। कुछ रीजंस तो हमने आर्टिकल में डिस्कस किए, कुछ और रीजंस की बात कर लेते हैं। जैसे चेंजिंग फूड पैटर्न तो हम डिस्कस कर चुके हैं, आज के समय में स्टेपल क्रॉप्स पर ज़्यादा फोकस किया जाता है और इसके अलावा बच्चे जंक फूड, फास्ट फूड इस प्रकार के फूड को ज़्यादा कंज्यूम करने लगे हैं। माइग्रेशन, देखो गांव से शहरों में लोग आते हैं काम करने के लिए, मजदूरी करने के लिए, और काफ़ी बार काम मिल नहीं पाता, मुश्किल से दो वक्त की रोटी का प्रोविज़न हो पाता है। nutrition की बात या फिर डाइट में डाइवर्सिटी की बात तो आप भूल ही जाइए। और काफ़ी बार वो मजदूर जो माइग्रेशन करते हैं वो सरकार की स्कीम्स का लाभ भी नहीं उठा पाते।
नेक्स्ट रीजन है जेंडर इनजस्टिस। देखो आपको वैसे अजीब लगेगा लेकिन ये भी एक रीज़न है, हमारे समाज में पैट्रियार्की है, तो आपने देखा होगा जो महिलाएं हैं वो आमतौर पर अंत में खाना खाती है। जब पूरा घर खाना खा लेता है तो अंत में मदर्स के द्वारा खाना खाया जाता है। तो लास्ट में देखो काफ़ी बार खाना बचता है, काफ़ी बार नहीं बचता है, तो डाइट काफ़ी ज़्यादा इंस्टेबल रहती है। आप एक और एग्जाम्पल समझ लीजिए। देखो वेल ऑफ फैमिलीज़ में ये प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन वो घर जो गरीब हैं या फिर जिनके पास इतना पैसा नहीं है और पैट्रियार्की ज़्यादा है, तो वहाँ पर अक्सर आपने सुना होगा या फिर देखा होगा बेटे को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। अगर एक गिलास दूध है तो वो बेटे को दिया जाता है, बेटी को नहीं दिया जाता है। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन होता है ना, जेंडर इनजस्टिस होता है, ये भी एक रीज़न है किसके लिए, मालन्यूट्रिशन के लिए। उसके बाद है lacuna at policy level. Policy देखो इंटीग्रेटेड रूप से नहीं चलाई जाती, मतलब एक इंटीग्रेटेड पॉलिसी सरकार चलाए ना, जिसमें डाइट पर भी फोकस हो, वुमेन एम्पावरमेंट पे भी फोकस हो, अवेयरनेस पे फोकस हो, सैनिटेशन पे फोकस हो, ओपन डेफिकेशन पे फोकस हो, तो मालन्यूट्रिशन की समस्या को अच्छे से एड्रेस किया जा सकता है। लेकिन सरकार इंटीग्रेटेड पॉलिसी नहीं चलाती, पीस मील अप्रोच अपनाती है मालन्यूट्रिशन की समस्या को ख़त्म करने के लिए। और सबसे लास्ट में हमारा सदाबहार पॉइंट, कहीं पर भी लिख सकते हो, इम्प्लीमेंटेशन अच्छा नहीं है। सजेशंस वैसे तो आप आसानी से लिख सकते हो क्योंकि प्रॉब्लम्स आपको पता हो तो सजेशंस लिखना आसान होता है, लेकिन कुछ extra suggestions, integrated nutrition policy का सजेशन हमने डिस्कस किया, डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, मतलब जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं उनका भी रोल होना चाहिए मालन्यूट्रिशन की समस्या को ख़त्म करने में, क्योंकि वो अच्छे से जागरूकता पैदा कर सकते हैं, लेकिन उनका रोल ज़्यादा होता नहीं है। और नेक्स्ट है डाइवर्सिफिकेशन, डाइट में डाइवर्सिफिकेशन होनी चाहिए, मनरेगा को स्ट्रेंथन करना चाहिए मालन्यूट्रिशन की समस्या को ख़त्म करने के लिए।
इस डिस्कशन में फ़िलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.